हाई व्यूवर्स वेलकम बैक टो मैं चैनल फ्रेंड्स यह देखिए आज हम सिखेंगे यह बहुत ही सुन्दर सा निटिंग पैटर्न इस डिजाइन को आप लेडिस काडियन में, लेडिस जैकिट में, लेडिस रग में, बच्चों के स्वेटर में, बच्चों की फ्रॉग मे एज बॉडर यूज कर सकते हैं, यह दिखिए, फ्रंट साइड से यह इस तरह से दिखता है, और बैक साइड से यह इस तरह से दिखता है, तो फ्रेंड, इस डिजाइन को बनाने के लिए, आपको जो स्टिचिस चाहिए होंगे, वो टू के मल्टिपल से होंगे, प्लस थ्र एक्स्ट्रा रखने होंगे एक फंडा सा कार्ट में डिजाइन को इकुल करने के लिए और यौप रोट्ल काड़िंतifice हैं ये इसकी फर्स्ट राउं ऐसे सारी उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कम्प्लीट कर लेंगे रो सेकिंड रॉं ऐसे सारी रो को भी उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कम्प्लीट कर लेंगे ये दिखें रो सेकिंड कम्प्लीट हो गई है अब हम उपर इसकी फोर रो सेम ही बनाएंगे इसकी रो थर्ड फोर्थ फिफ्ट और सिक्स रो फस्ट और सेकिंड की तरह बुनकर कम्प्लीट कर लेंगे ये दिखें फैन हमारी सिक्स रो कम्प्लीट हो गई है सेवन रो है राइड साइड ये दिखें ऐसे ही उतारेंगे अब एक फंदा सीधा बनाएंगे फिर दिखें यहां से रोपीट पैटन स्टार्ट करेंगे धागा आगे करेंगे जाए डालेंगे और आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे ये दिखें ये हमारा दो फंदों का पैटन है एक हमने जाए डाले और दो फंदों का एक फंदा बनाया यही दो फंदों का पैटन हम एन तक पीट करते हो जाएंगे धागा आगे करेंगे जाए डालेंगे आगी साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे धागा आग तक जितने भी हमारे पास फंदे होंगे, ऐसे ही हमने इसको बनाना है, धागा आगे जाए डालेंगे, दो फंदों का एक फंदा जाए डालेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाए डालेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर से धागा आगे जाए ड ये दिखे ऐसे ही end तक जितने भी पनदें होंगे सबी को गुंकर complete कर लेंगे ये दिखे धागा आगे 2 फंदू का एक फंदा फिर से धागा आगे करेंगे चाहई डालेंगे और दो फंदू का एक फंदा बनाएंगे और लास्ट का एस्टिज सीधा बना लेंगे ये दिखे हमारी 7th row complete हो गई है 8th row है wrong sign इस सारी row को हर बार उल्ट उल्ट फंदों के साथ गुन कर complete कर लेंगे row 9 है right side फिर से एस्टिज ऐसे उतारेंगे यहां से एक फंदा सीधा बनाएंगे अब यहां से repeat pattern फंदा करेंगे ढागँ दालेंगे फिर से चलिज सीधाओ पर दो फंदों का एकसरा बनाएंगे, दिखीए यह इसे हैं धागा आगके साइडर से जाईडर दलेंगे दो फंदों का एक पाभ बनाएंगे आयर डलेंगे दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे ऐसे ही इस सारी रोग को भी एंट तक बुनकर कम्प्लीट करेंगे लास्ट में दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे जाड़ डालते हुए ऐसे सीधा बना लेंगे ये दिखे रो 9 complete हो गई है, wrong side इसकी सारी उल्टे-ल्टे फंदुकसाथ बनाएंगे, अब उपर इसकी रो 11 और रो 13 भी same, रो 7 की तरह बुनकर complete करेंगे, ये दिखे फैन, रो 14 complete हो गई है और हमारा pattern भी complete हो गया है, फिर से हम इसे first row से start करेंगे, ये दिखें, first row यानि कि हम इसकी यहां से उल्टे-ल्टे फंदुकसाथ ये वाली रो निकालेंगे, फिर ऐसे ही इसकी 1-2-14 रो रपीट करते जाएंगे, और ये pattern बनकर इस तरह से दिखने लगेगा, ये दिखेंगे, तो फ्रेंड, आप भी इसे बनाएए और अपने experience मारे साय शेयर कीजिए, अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा, तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सिस्क्राइब करना मत भूलें, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, थैंक यू, फ्रेंड फर वाच में वीडियो